स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट news के बारे में। स्टूडेंट्स, न्यूज़पेपर का जो डिस्कशन है उसको स्टार्ट करने से पहले prelims के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन है उसको हम यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे। स्टूडेंट्स, आप भी 1 मिनट के लिए जो वीडियो है उसको पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को ज़रूर से अटेम्प्ट करना। स्टूडेंट, क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि जो ब्लैक बक नेशनल पार्क है क्या गुजरात स्टेट के अंदर सिचुएटेड है। Students, black buck national park को हम वेलावदार नेशनल पार्क के रूप से भी जानते हैं। और आप देखिए कि गुजरात स्टेट का जो सौराष्ट्र का जो रीजन है वहाँ पे सिचुएटेड है भावनगर डिस्ट्रिक्ट, और भावनगर डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही आपको ये जो ब्लैक बक नेशनल पार्क या वेलावदार नेशनल पार्क है वो देखने के लिए मिलेगा। तो स्टूडेंट्स, क्या किसी प्रोटेक्टेड एरिया या नेशनल पार्क को हमको डिस्ट्रिक्ट के पर्सपेक्टिव से भी प्रिपेयर करना है? स्टूडेंट्स, सिविल सर्विस prelims का एग्जाम था 2020 का, यूपीएससी के द्वारा एक क्वेश्चन पूछा गया डेजर्ट नेशनल पार्क के पर्सपेक्टिव से। डेजर्ट नेशनल पार्क कहाँ पे सिचुएटेड है? वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान के अंदर में। और आप देखिए कि 2 डिस्ट्रिक्ट के अंदर में वो जो डेजर्ट नेशनल पार्क है वो सिचुएटेड है। क्वेश्चन यूपीएससी के द्वारा पूछा गया था कि डेजर्ट नेशनल पार्क एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर है या दो डिस्ट्रिक्ट के अंदर, इसी तरीके से एक स्टेटमेंट के अंदर में। तो आप देखिए कि डेजर्ट नेशनल पार्क किस वजह से जाना जाता है स्टूडेंट। डेजर्ट नेशनल पार्क आपको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का जो 90% पॉपुलेशन है वो इसी नेशनल पार्क के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा। और वहाँ पे जो पावर का जो ट्रांसमिशन लाइन्स है उसकी वजह से ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का जो पॉपुलेशन है वो डिक्लाइन ना हो, उसकी वजह से ये नेशनल पार्क आपको कंटिन्यूस news के अंदर देखने के लिए मिलता है। तो आप देखिए कि 2020 के दौरान में ये नेशनल पार्क है वो news के अंदर में था। तो जो भी प्रोटेक्टेड एरिया आपको news के अंदर देखने के लिए मिले उसको आपको डिटेल के अंदर प्रिपेयर करना है। जब भी आप यूपीएससी का अटैम्प्ट दो तो लास्ट 1 ईयर के अंदर में जो भी प्रोटेक्टेड एरिया है वो news के अंदर है, उसके बारे में आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन है वो ज़रूर से पता होनी चाहिए। स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम डेजर्ट नेशनल पार्क के ही पर्सपेक्टिव से डिस्कस करें तो आप देखिए कि लास्ट इस साल भी ये जो डेजर्ट नेशनल पार्क आपको news के अंदर देखने के लिए मिलता है। अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक पिटीशन है वो फाइल किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट के अंदर बताया गया कि हर एक पर्सन को राइट है, हर एक पर्सन को यहाँ पे फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 14 एंड आर्टिकल 21 के अंडर में कि किसी भी जो एडवर्स क्लाइमेटिक कंडीशन है उसके अगेंस्ट में उसका जो प्रोटेक्शन है उसको कैरी किया जाए। एडवर्स जो क्लाइमेटिक कंडीशन है उसके अगेंस्ट में हर एक पर्सन को जो फंडामेंटल राइट है वो बताया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आर्टिकल 14 एंड आर्टिकल 21 के अंडर में। तो आप देखिए कि ये डेजर्ट नेशनल पार्क इस साल भी आपको जो news के अंदर देखने के लिए मिलेगा। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के पर्सपेक्टिव से अगर हम डिस्कस करें तो राजस्थान का वो स्टेट बर्ड है, राजस्थान का स्टेट बर्ड है। गुजरात के अंदर भी आप देखिए कि जो कच्छ का जो रीजन है, गुजरात का जो नॉर्दर्न पार्ट के अंदर जो कच्छ का जो रीजन है वहाँ पे आपको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का कुछ पॉपुलेशन है वो देखने के लिए मिलता है। क्योंकि dry and semi dry region के अंदर में ये जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हैं वो पाए जाते हैं, जिनको कि हम हिंदी के अंदर में गोडावन के नाम से जानते हैं, गोडावन के नाम से इनको जाना जाता है। काफ़ी हैवी हुआ करता है, ये एक बर्ड है बेसिकली।
स्टूडेंट्स, अगर हम क्वेश्चन के ही पर्सपेक्टिव से डिस्कस करें तो आप देखिए कि कहाँ पे है black buck national park, Bhavnagar district के अंदर में। कहाँ पे है? भावनगर के अंदर में। भावनगर कहाँ है? सौराष्ट्र के रीजन के अंदर में। सौराष्ट्र बेसिकली एक पेनिनसुला है, अरेबियन सी के वहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। सपोज कीजिए इंडिया का मैप है, सपोज कीजिए इंडिया का मैप है, ये जो एरिया है इसको हम सौराष्ट्र के नाम से जानते हैं, ये जो एरिया है इसको हम सौराष्ट्र के नाम से जानते हैं। तो आप देखिए कि ये जो सौराष्ट्र का जो रीजन है, यहाँ पे आपको जो भावनगर डिस्ट्रिक्ट देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे भावनगर है, भावनगर के ही नियर बाई के अंदर अमरेली है। यहाँ पे ही आपको जो द्वारका सिटी है, जो रिलीजियस टूरिज्म या रिलीजियस पर्सपेक्टिव से news के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा, या आपको पता होना चाहिए रिलीजियस पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट सिटी है। तो द्वारका सिटी है, अमरेली डिस्ट्रिक्ट है, भावनगर है। इसके अलावा जूनागढ़ का जो एरिया है, जहाँ पे गिर का जो पार्क है, गिर का जो नेशनल पार्क है जो सिचुएटेड है, एशियाटिक जो लाइन्स आपको मिलते हैं जूनागढ़ के अंदर में। स्टूडेंट्स, इसके अलावा आप देखिए कि जो मोरबी का एरिया है, मोरबी का एरिया आपको news के अंदर 2020 के समय 22 के समय देखने के लिए मिलता है। वहाँ पे एक ब्रिज है वो कोलैप्स हुआ था और वहाँ से एक रिवर भी पास करता है। रिवर का नाम क्या है स्टूडेंट्स? माछू रिवर उस रिवर का नाम है जो मोरबी डिस्ट्रिक्ट के वहाँ से पास करता है। तो स्टूडेंट्स, ये जो प्लेसेज हैं काफ़ी बार आपको news के अंदर देखने के लिए मिलेगा। राजकोट जो डिस्ट्रिक्ट है, पोरबंदर का जो एरिया है, सौराष्ट्र के एरिया के अंदर सिचुएटेड है। अब हमने सौराष्ट्र के बारे में क्यों डिस्कस किया? 2016 के समय में यूपीएससी के द्वारा प्रीलिम्स के पेपर के अंदर में, यूपीएससी के द्वारा प्रीलिम्स के पेपर के अंदर 2016 के समय में बुंदेलखंड है, बघेलखंड है, इस तरीके से जो क्वेश्चन है वो पूछा गया था। तो हो सकता है सौराष्ट्र के पर्सपेक्टिव से आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए, विदर्भा के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन पूछ लिया जाए जो कि महाराष्ट्र के अंदर में है विदर्भा का रीजन। तो इस तरीके से आपको जो रीजन्स हैं उनके पर्सपेक्टिव से भी इंफॉर्मेशन होना चाहिए। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट अगर है स्टेटमेंट के रिगार्डिंग में डिस्कस करें तो क्या ब्लैक बक्स हैं वो डे के समय एक्टिव हुआ करते हैं? तो आप देखिए कि ब्लैक बक्स आपको डे के समय जो एक्टिव एंटीलोप हैं वो देखने के लिए मिलेंगे। और ब्लैक बक को काफ़ी बार इंडियन एंटीलोप के रूप से भी जाना जाता है। ब्लैक बक को एज ए इंडियन एंटीलोप के रूप से भी जाना जाएगा, क्योंकि आप देखिए कि ये इनका जो पॉपुलेशन है, इनका जो पॉपुलेशन है आपको इंडिया और नेपाल के अंदर ही मैक्सिमम देखने के लिए मिलता है ब्लैक बक का जो पॉपुलेशन है। तो स्टूडेंट, डे के समय ये एक्टिव हुआ करते हैं, तो सेकंड स्टेटमेंट है वो भी यहाँ पे करेक्ट है। थर्ड स्टेटमेंट के अंदर कहा गया कि जो ब्लैक बक्स का जो पॉपुलेशन है वो आपको ग्रासी, जो ग्रास का जो एरिया है या ग्रासी जो प्लेन का एरिया है वहाँ पे मिलता है, या आप देखिए कि जो थिन जो फॉरेस्ट का एरिया है उसके अंदर में। तो स्टूडेंट थर्ड स्टेटमेंट भी करेक्ट है। आपको जो ग्रास इकोसिस्टम है उस एरिया के अंदर ब्लैक बक्स है उनका जो संख्या है वो पाई जाती है। बेसिकली आप देखिए कि ग्रास इनका एक इम्पोर्टेंट फूड है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। थिनी जो फॉरेस्ट का एरिया है, ड्राई डेसिडियस का एरिया है, उसके अंदर भी इनका जो पॉपुलेशन है आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ऑल थ्री स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम ब्लैक बक्स के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करें तो आप देखिए कि हमने फैक्ट्स के अंदर भी ब्लैक बक के बारे में ही रखा है आज। ब्लैक बक आप देखिए कि जो ग्रासलैंड इकोसिस्टम इनका जो पॉपुलेशन है मेनली पाया जाता है। थ्री स्टेट्स हैं जिनका कि आपको स्टेट एनिमल के रूप से आपको ये देखने के लिए मिलेगा। पंजाब है, पंजाब है, हरियाणा है, पंजाब हरियाणा है। इसके अलावा आप देखिए कि जो आंध्र प्रदेश स्टेट है उसका भी ये स्टेट एनिमल आपको ब्लैक बक ही देखने के लिए मिलता है। इंडिया के अंदर में काफ़ी कुछ ऐसे एरिया हैं जहाँ पे ब्लैक बक को प्रोटेक्ट किया जाता है, जिनकी आपको संख्या आपको देखने के लिए मिलेगी। आप देखिए कि इसी सौराष्ट्र के रीजन के अंदर में जो गिर नेशनल पार्क है उसके अंदर में इसका जो पॉपुलेशन आपको देखने के लिए मिलता है। राजस्थान के अंदर में जो रणथंभौर का एरिया है, कान्हा का एरिया है मध्य प्रदेश के अंदर में। इसके अलावा स्टूडेंट बिहार के अंदर भी एक एरिया है जो कैमूर का जो एरिया है, वहाँ पे आपको जो ब्लैक बक का जो पॉपुलेशन है वो देखने के लिए मिलता है। और स्टूडेंट्स एक ब्लैक बक सेंचुरी भी है। ब्लैक बक सेंचुरी आपको रेने बेन्नूर नाम का एक सेंचुरी है। कहाँ पे ये सिचुएटेड है? कर्नाटका के अंदर में। कर्नाटका के अंदर भी आपको जो ब्लैक बक का जो संख्या है वो देखने के लिए मिलता है। और आप देखिए कि यहाँ पे एक ब्लैक बक सेंचुरी भी सिचुएटेड है। तो ये ब्लैक बक के पर्सपेक्टिव से कुछ इन्फॉर्मेशन था। अब हम कल्चरल पर्सपेक्टिव से ब्लैक बक के बारे में डिस्कस करते हैं। स्टूडेंट्स आपने काफ़ी बार एक जो कम्युनिटी है उसका नाम सुना होगा, बिश्नोई कम्युनिटी। बिश्नोई कम्युनिटी आप देखिए कि western part of Rajasthan, Punjab का कुछ एरिया है, हरियाणा का कुछ एरिया है, वहाँ पे वो पाई जाती है। बिश्नोई कम्युनिटी को किनके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया था? गुरु जम्बेश्वर जी के द्वारा उनको इस्टेब्लिश किया गया बिश्नोई कम्युनिटी को। बेसिकली आप नेम के बिहाइंड का एक यहाँ पे जो फैक्ट है उसको ज़रूर से पता होना चाहिए। आप देखिए कि 20 प्लस में 9 का जो कॉन्सेप्ट है, 29 को अगर आप हिंदी वर्ड के रूप से यूज़ करते हो तो उसको बोला जाता है 29। तो 20 प्लस 9 के कुछ यहाँ पे उनकी प्रिंसिपल हुआ करते थे कि कल्चरल यहाँ पे जो थिंग्स हैं उनको प्रोटेक्ट करना है, कंजर्व करना है, क्लाइमेटिक जो थिंग्स हैं उनको भी यहाँ पे कंजर्व करना है। तो इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन के रिगार्डिंग में एक इंपॉर्टेंट आपको ये जो कम्युनिटी है बिश्नोई कम्युनिटी वो आपको देखने के लिए मिलती है। आप देखिए कि बिश्नोई कम्युनिटी के जो 29 रूल्स हैं जिनको कि 20 प्लस 9 या 20 प्लस में 9 बिश्नोई इसी जो कॉन्सेप्ट है उसके थ्रू ये जो नेम है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। और अगर हम इन्वायरमेंट कंजर्वेशन के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करें तो आप देखिए कि जो बिश्नोई कम्युनिटी है, उसी के रिलेटेड एक वुमेन है जिनको कि हम अमृता देवी बिश्नोई के नाम से जानते हैं। आप देखिए कि जो अमृता देवी बिश्नोई हैं उनके द्वारा इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन के पर्सपेक्टिव से या ट्रीज के कंजर्वेशन के पर्सपेक्टिव से कितना बड़ा जो सेक्रीफाइस है वो दिया गया था। तो अमृता देवी बिश्नोई के रिगार्डिंग में आपको काफ़ी कुछ अवार्ड्स हैं वो भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। ये बिश्नोई कम्युनिटी जो बेसिकली ब्लैक बक्स को भी उनके द्वारा कंजर्व किया जाता है, ब्लैक बक्स को भी एज ए सेक्रेड जो एनिमल है उसके रूप से उनके द्वारा देखा जाता है ब्लैक बक्स को। तो ये ब्लैक बक्स के बारे में हमने डिस्कस किया। फैक्चुअल नॉलेज है जो इन्वायरमेंट का जो यहाँ पे प्रोटेक्शन के पर्सपेक्टिव से। आप देखिए IUCN का जो स्टेटस है उसके अंदर में इनका जो लिस्ट कंसर्न स्टेटस आपको देखने के लिए मिलेगा। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का जो शेड्यूल 1 है उसके अंदर इनको प्रोटेक्ट किया गया है और साइट्स का जो अपेंडिक्स 3 है उसके अंदर में इनका जो कंजर्वेशन है वो आपको देखने के लिए मिलता है। तो this is all the information related to the black bucks के पर्सपेक्टिव से। एक बार कुछ इन्फॉर्मेशन को रिवाइज करते हैं। ब्लैक बक्स का पॉपुलेशन कहाँ मिलता है? ग्रासलैंड या ड्राई सेमी ड्राई का जो एरिया है वहाँ पे, ड्राई डेसिडियस के एरिया के अंदर में।
गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, कर्नाटक का भी एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वहाँ पे ब्लैक बक वो सेंचुरी आपको देखने के लिए मिलेगा। और आप देखिए कि बिहार के अंदर में और उड़ीसा के अंदर भी कुछ एरिया है जहाँ पे ब्लैक बक्स का जो पॉपुलेशन है वो पाया जाता है। डे के समय एक्टिव रहा करते हैं। गुजरात के अंदर में जो भावनगर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे ब्लैक बक नेशनल पार्क है, जिसको कि वेलावदार नेशनल पार्क के रूप से भी जानते हैं। प्रोटेक्टेड स्टेटस क्या है? लिस्ट कंसर्न IUCN status है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर में शेड्यूल 1 के अंदर प्रोटेक्ट किया गया है और साइट्स का जो अपेंडिक्स 3 है उसके अंदर में इनका जो कंजर्वेशन या प्रोटेक्शन है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। अब न्यूज़पेपर को जो डिस्कशन है उसको स्टार्ट करते हैं। आप देखिए कि फायर के जो कुछ इंसिडेंट्स हैं वो सामने आए हैं। कंटिन्यूस हमारे जो इंडस्ट्रियल एरियाज हैं, इंडस्ट्रियल एरियाज के अंदर भी आपको जो फायर के जो इंसिडेंट्स हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। आप देखिए कि स्टूडेंट्स यहाँ पे फायर के इंसिडेंट सामने आए। एक हॉस्पिटल के अंदर में कुछ 7 जो बेबीज हैं उनका डेथ हुआ है। राजकोट के अंदर भी एक ऐसा इंसिडेंट आया जहाँ पे 33 के आसपास जो पर्सनस हैं उनका डेथ हुआ है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे अगर हम डिस्कस करें फायर के रिगार्डिंग में, तो आप देखिए कि रिसेंटली आपने एक आपने वेब सीरीज है वो आपने ज़रूर से उसका नाम सुना होगा, फायर बाय ट्रायल या ट्रायल बाय फायर, ऐसे कुछ नेम है उसका। बेसिकली 1997 के समय में एक मूवी रिलीज होता है। मूवी रिलीज होने के समय में दिल्ली के अंदर में जो सिनेमा हॉल है उसके अंदर ओवर क्राउड आपको जो पॉपुलेशन है वो देखने के लिए मिलेगा। और उसी दौरान में आप देखिए कि समर का समय था, तो वहाँ पे फायर का जो इंसिडेंट है वो सामने आता है। तो एक फैमिली है, उनके कुछ जो चिल्ड्रंस हैं उनका उस फायर इंसिडेंट के अंदर में डेथ होगा स्टूडेंट्स, और डेथ के बाद में उनके द्वारा कंटिन्यूस जो कोर्ट के अंदर में जो बैटल है वो लड़ा गया है। उन्हीं की जो स्टोरी है उसके बेस में वो मूवी है। आप देखिए कि उन्हीं के द्वारा बेसिकली आपको सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजमेंट्स हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स किस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेंगे कि यहाँ पे जो एग्जिट गेट है वो ज़रूर से होना चाहिए, एग्जिट गेट ज़रूर से होना चाहिए, जैसे कि इस हॉस्पिटल के अंदर में नहीं था। फायर का कोई इंसिडेंट है तो फायर के इंसिडेंट को प्रिवेंट करने के रिगार्डिंग में जो मेजर्स हैं वो भी होने चाहिए, जो आपको हॉस्पिटल के अंदर नहीं देखने के लिए मिलेगा। हॉस्पिटल का जो बेड का जो टोटल नंबर है वो बेसिकली यहाँ पे 10 या 12 के आसपास अलाउ था। इन्होंने जो टोटल नंबर ऑफ बेड्स हैं उनको भी इंक्रीज किया है। बिल्डिंग के अंदर में जो फायर सेफ्टी के रिगार्डिंग में जो मेजर्स लेने थे वो भी नहीं लिए गए हैं। तो इस तरीके के जो इंसिडेंट्स आपको समय समय पे देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कुछ साल पहले हमने सूरत के अंदर एक कोचिंग सेंटर के पर्सपेक्टिव से ऐसा रीड किया था कि वहाँ पे भी फायर का जो इंसिडेंट है वो सामने आया। लास्ट ईयर हमने मुखर्जी नगर, जो दिल्ली के अंदर मुखर्जी नगर है, उसके पर्सपेक्टिव से भी एक ऐसा इंसिडेंट है वो सामने आया था कि कोचिंग इंस्टीट्यूशन के अंदर में जो फायर का जो इंसिडेंट है वो सामने आया। तो स्टूडेंट्स आप देखिए कि जो मल्टी स्टोर बिल्डिंग्स है, मल्टी स्टोर बिल्डिंग्स के अंदर में अगर एक भी जगह अगर कंप्लीटली यहाँ पे फायर के अगेंस्ट के जो मेजर्स हैं उनको नहीं लिया गया, तो आप देखिए अगर एक भी स्टोर के अंदर में इंसिडेंट सामने आता है तो उसके बाद में कम्प्लीटली जो बिल्डिंग के जो पर्सनस हैं उनके ऊपर उनका जो उनको यहाँ पे अफेक्ट है वो देखने के लिए मिलेगा।
अगर हम उन पर्सनैलिटी के बारे में डिस्कस करें जिनके द्वारा 1997 के समय जो उपहार जो सिनेमा का एरिया है दिल्ली के अंदर में, ग्रीन पार्क के अंदर में, तो आप देखिए कि नीलम एंड शेखर कृष्णामूर्ति नाम के वो कपल हैं। नीलम एंड शेखर कृष्णामूर्ति नाम के वो कपल हैं जिनके द्वारा कंटिन्यूअस ये जो बैटल है वो लड़ी गई है कि हमारे यहाँ पे हर एक कॉमर्शियल बिल्डिंग के अंदर में, हर एक रेजिडेंशियल बिल्डिंग के अंदर में फायर का जो इंसिडेंट सामने आए तो उसको किस तरीके से प्रिवेंट करना है, उसके रिगार्डिंग उनके जो मेजर्स हैं वो होने चाहिए। तो स्टूडेंट्स बिल्डिंग कोड है, फायर के रिगार्डिंग के जो कोड्स हैं वो आपको समय समय पे देखने के लिए मिलेंगे और इनके द्वारा काफ़ी कुछ किया गया है। इनका जो नेम है, आप अपना जो एथिक्स का पेपर है, एथिक्स के अलावा आप देखिए कि इनका जो नेम है आप इनको यूज़ कर सकते हो अपना जो आंसर राइटिंग के अंदर में, अगर आपको कहीं पे फायर इंसिडेंट के रिगार्डिंग में क्वेश्चन पूछा गया है एथिक्स के पेपर में, ऐसे के अंदर में, और आप देखिए कि अपने आंसर के अंदर में आप इनका जो नेम है वो उसको ज़रूर से कोट कर सकते हो। तो नीलम एंड शेखर कृष्णा मूर्ति नाम के वो पर्सन हैं, नीलम एंड शेखर कृष्णा मूर्ति, नेम जरूर से याद रखना स्टूडेंट्स। नेक्स्ट अगर हम आईपीएल के बारे में है, एग्जाम के पर्पज से नहीं इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आप देखिए कि आपसे ये क्वेश्चन हमने कल भी पूछा था कि जो साइक्लोन जो रेमल है इसका जो नेम है वो किस कंट्री के द्वारा किया गया है। आपने किसी ने भी आंसर नहीं दिया, आपको फिर से ये होमवर्क है। स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कीजिए डिस्कशन के अंदर में, जब अगर आप पार्टिसिपेट नहीं करोगे तो न्यूज़पेपर का आपके लिए कोई मीनिंग है वो नहीं रहेगा। रेमल जो यहाँ पे जो साइक्लोनिक कंडीशन देखने के लिए मिला है उसके द्वारा लैंडफॉल किया गया है। कहाँ पे लैंडफॉल किया गया है? बांग्लादेश का एक एरिया है और हमारे वेस्ट बंगाल का जो सागर आइलैंड है, सागर आइलैंड आपको किस वजह से न्यूज़ के अंदर देखने के लिए मिलता है? सागर आइलैंड आपको आप देखिए कि 14 जनवरी के समय हमारे यहाँ पे काफ़ी सारे रिलीजियस फेस्टिवल्स हुआ करते हैं, तो उसी दौरान में सागर आइलैंड का वहाँ पे रिचुअल क्लीनिंग के पर्सपेक्टिव से एक मेला भी आपको सागर आइलैंड के अंदर जो मेला है वो भी देखने के लिए मिलता है। उसको नेशनल स्टेटस का डिमांड भी किया गया था वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा। यहाँ पे हम साइक्लोन के बारे में डिस्कस करें तो हमारे यहाँ पे देखिएगा आईएमडी के द्वारा प्रेडिक्ट किया गया है। आईएमडी का जो प्रेडिक्टेबिलिटी है वो इंक्रीज हुआ है। सपोज कीजिए 1999 के समय में उड़ीसा के अंदर एक साइक्लोन का कंडीशन देखने के लिए मिला, काफ़ी सारे लोगों का डेथ हुआ था। अगर हम 99 के उस इंसिडेंट के बाद से और अगर प्रेजेंट समय में जो साइक्लोन का जो कंडीशंस है उसके अंदर में जो वेदर का जो फोरकास्ट है या प्रेडिक्शन है उसके पर्सपेक्टिव से डिस्कस करें तो आप देखिए कि आईएमडी के द्वारा काफ़ी कुछ इंप्रूव किया गया है। अब प्रेजेंट समय में समय से पहले एडवाइजरी जारी कर दी जाती है, लोगों को वहाँ पे एनडीआरएफ का जो टीम है उनके द्वारा लोगों को इवैक्यूएट कर लिया जाता है। तो ये कुछ आपको जो सक्सेस स्टोरी है वो भी आपको देखने के लिए मिलता है। ऐसे स्टूडेंट्स आप देखिए कि लास्ट ईयर गुजरात के अंदर में जब साइक्लोनिक कंडीशन डेवलप हुआ था तो उस साइक्लोनिक कंडीशन के अंदर में एक भी पर्सन का जो डेथ है या कोई भी जो बैड न्यूज़ है वो नहीं देखने के लिए मिला। उसी आईएमडी के द्वारा जो प्रेडिक्ट किया गया कितना सिवियर कंडीशन रहेगा, इस समय में साइक्लोन के द्वारा लैंडफॉल किया जाएगा, इस एरिया से लोगों को आपको इवैक्यूएट करना है। तो ये बेसिकली कुछ सक्सेस स्टोरीज है, इनको भी आप कोट कर सकते हो अपने आंसर के अंदर में। आप जो बेसिकली हमारा डिजास्टर के रिगार्डिंग जो प्रिपेयर्डनेस है उसके पर्सपेक्टिव से।
और हमारा जो GS3 का जो पेपर है उसके अंदर डिजास्टर मैनेजमेंट का एक टॉपिक भी आपको देखने के लिए मिलता है। इवैक्यूएट कर लिया गया है 1 लाख पीपल्स को जो वल्नरेबल हैं उस कोस्टल एरिया के रिगार्डिंग में। हमारे जो आर्मी के जो चीफ है उनको एक्सटेंशन दिया गया है। अपॉइंटमेंट कमेटी हुआ करता है कैबिनेट का, किसके द्वारा हेड किया जाता है अपॉइंटमेंट कमेटी? PM sir के द्वारा। इसके बारे में हम डिटेल के अंदर डिस्कस करेंगे, डिफरेंट news भी है कंप्लीट डिटेल के अंदर में। हमास का जो आप देखिए कि जो मिलिट्री ब्रिगेड है उनके द्वारा इजराइल के द्वारा जब से काउंटर अटैक किया गया है उसके बाद से उनके द्वारा फर्स्ट टाइम यहाँ पे एक रॉकेट है उसको लॉन्च किया गया तल अवीव का जो एरिया है इजराइल के अंदर जो तल अवीव है उसके पर्सपेक्टिव से। तो आप देखिए कि first time after the lots of month के बाद में हमास के द्वारा कोई अटैक किया गया है, उनका जो ब्रिगेड है, उनका जो यहाँ पे एक मिलिट्री ब्रिगेड है उसके द्वारा। स्टूडेंट्स आपको पता होना चाहिए कि इजराइल के द्वारा एयर है, लैंड है, लैंड एयर एंड सी के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे हमास का जो डोमिनेटेड एरिया है गाजा स्ट्रिप, वहाँ पे अटैक किया गया। स्टूडेंट्स के गाजा स्ट्रिप आप देखिए कि मेडिटेरियन सी के साथ अपना एरिया शेयर करता है। क्या मेडिटेरियन सी के पर्सपेक्टिव से गाजा स्ट्रिप ओपन है? तो आपको इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। गाजा स्ट्रिप को एक ओपन प्रिजन के रूप से भी कहा जाता है। गाजा स्ट्रिप आप देखिए कि मेडिटेरियन सी को ये डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकते हैं। एयर का जो एक्सेस है वो भी इनको नहीं है। एयरपोर्ट का जो कंस्ट्रक्शन है वो इजराइल के द्वारा नहीं करने दिया गया है गाजा स्ट्रिप के एरिया के अंदर में। और गाजा स्ट्रिप से ही हमास के द्वारा अटैक किया गया था इजराइल के वहाँ पे, जिसके काउंटर अटैक के अंदर में इजराइल के द्वारा कंटिन्यूस काउंटर अटैक है लास्ट 7 to 8 month के अंदर में। नेक्स्ट आप देखिए कि न्यूक्लियर जो डेटरेंस है उसके पर्सपेक्टिव से यहाँ पे डिस्कस किया गया है। यहाँ पे हमारे जो फॉर्मर NSA हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, उनके द्वारा यहाँ पे डिस्कस किया गया जो न्यूक्लियर डेटरेंस है उसी के पर्सपेक्टिव से डिस्कस ये किया गया है। स्टूडेंट जब भी कोई कॉन्फ्लिक्ट का जो समय हुआ करता है तो जो बिग पावर्स हैं, जो पावर एलाइट्स हैं उस समय के, उनके द्वारा मैक्सिमम उस समय का सिचुएशन कैसा है उसको प्रेडिक्ट नहीं किया जाएगा या फेल टू प्रेडिक्ट, यहाँ पे फेल टू प्रेडिक्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। आप देखिए कि अभी रिसेंटली रसिया के द्वारा काफ़ी बार यहाँ पे अटैक करने के पर्सपेक्टिव से कहा गया है कि उनके द्वारा न्यूक्लियर का जो अटैक है वो किया जा सकता है यूक्रेन के वहाँ पे। लास्ट ईयर हमने रीड किया था कि बेलारूस के अंदर में अपने जो न्यूक्लियर जो वेपन्स हैं उनको भी उन्होंने बेसिकली पोस्टेड किया था, वहाँ पे उनको अलर्ट कर दिया गया था रसिया के द्वारा। तो इस तरीके से जो न्यूक्लियर अटैक है वो किया जा सकता है रसिया के द्वारा। तो इस समय का जो मेजर जो पावर एलाइट्स हैं उनके द्वारा कंप्लीटली इसको प्रेडिक्ट नहीं किया गया है। उसका जब इम्प्लीकेशन सामने आएगा तो आप देखिए उसको बेसिकली कंडेम किया जाएगा। इस तरीके का जो एक्टिविटीज आपको देखने के लिए मिलता है। अभी रिसेंटली यहाँ पे फ्रांस के पर्सपेक्टिव से डिस्कस किया गया है। फ्रांस के द्वारा जिस तरीके से कुछ एक्शंस लिए गए हैं अगेंस्ट the Russia, उसके रिगार्डिंग में यहाँ पे डिस्कशन है, बट हमारे एग्जाम के पर्पज से वो इम्पोर्टेंट नहीं है।
एग्जाम के पर्पज से यहाँ पे बताया गया है कि अभी रिसेंटली रसिया के जो पॉलिटिकल लीडर हैं व्लादिमीर पुतिन हैं, उनके द्वारा 9 मई का जो डे है, जिसको कि एनुअल विक्ट्री डे परेड के रूप से जानते हैं, 9 मई का जो डे है एनुअल विक्ट्री डे परेड के रूप से जाना जाता है, जो वर्ल्ड वॉर सेकंड के पर्सपेक्टिव से है। तो उस दौरान में उनके द्वारा कहा गया कि वेस्ट का किसी भी तरीके का जो थ्रेट है उनको इनके द्वारा टैकल किया जाएगा रसिया के द्वारा। इनके द्वारा न्यूक्लियर जो यहाँ पे अटैक का जो बार बार जो इस तरीके का जो कन्फ्लिक्ट है या इस तरीके का जो उनके द्वारा जो चेतावनी है वो भी आपको देखने के लिए मिलेगा। स्टूडेंट्स 1962 के समय में after the world war second के बाद में आप देखिए कि क्यूबा का जो मिसाइल क्राइसिस है वो आपको देखने के लिए मिलता है। क्यूबा का मिसाइल क्राइसिस आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद में आप देखिए कि जो CTBT है जो कंप्रिहेंसिव टेस्ट बैंड जो ट्रीटी है वो आपको न्यूक्लियर के पर्सपेक्टिव से देखने के लिए मिलता है। बट आप देखिए कि जिस तरीके से रसिया के द्वारा यहाँ पे अटैक के रिगार्डिंग में कहा गया है, चाइना के द्वारा अपने आप को प्रिपेयर किया गया है, क्योंकि चाइना के द्वारा भी रिसेंटली अपना एक सी ट्रायल जो एयरक्राफ्ट है जो सुपर कैरियर है उसको रिसेंटली टेस्ट किया गया। तो उसी के रिगार्डिंग में यहाँ पे डिस्कस किया गया कि कैसे जो न्यूक्लियर एनर्जी है वो ये बेसिकली यहाँ पे पीसफुल उसका यूज़ होना चाहिए। उसके रिगार्डिंग में इंडिया का जो 2008 के समय में इंडिया के द्वारा आप देखिए कि 1998 के समय में न्यूक्लियर टेस्ट है उनको कंप्लीट किया गया था पोखरण के अंदर में। इंडिया के द्वारा 1998 के समय में इंडिया के द्वारा आप देखिए कि NPT है, CTBT है उसको नहीं साइन किया गया है, NPT है, CTBT है उसको नहीं साइन किया गया है। न्यूक्लियर के पर्सपेक्टिव से ट्रीटीज़ हैं, बट इंडिया के द्वारा सिविल जो न्यूक्लियर एग्रीमेंट है, सिविल जो न्यूक्लियर एग्रीमेंट है, सिविल न्यूक्लियर जो एग्रीमेंट है USA के साथ में आपको देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कि पीसफुल वे में जो न्यूक्लियर एनर्जी है, जो उसका एनर्जी की डिमांड के पर्सपेक्टिव से इसको किस तरीके से यूज किया जा सकता है, तो इंडिया का ये एग्जाम्पल के रूप से इनके द्वारा बताया गया है। यहाँ पे इलेक्शन कमीशन के बारे में है, इलेक्शन कमीशन के द्वारा किस तरीके से अपने आप को इवोल्व किया है, जो एब्सोल्यूट जो वोट्स है उनका जो डाटा है उसको रिलीज किया गया है इलेक्शन कमीशन के द्वारा। सुप्रीम कोर्ट के अंदर पिटीशन है वो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो पिटीशन है वो फाइल किया गया था कि फॉर्म 17C के थ्रू जो बूथ के जो एजेंट्स हैं उनको यहाँ पे इलेक्शन कमीशन के द्वारा जो टोटल नंबर ऑफ वोट्स के रिगार्डिंग में जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड किया जाए। ये न्यूज़ इसको काफ़ी बार हमने डिस्कस किया है। नेक्स्ट आप देखिए कि यहाँ पे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के पर्सपेक्टिव से उनके द्वारा जिस तरीके से जीनोसाइड का जो एक्टिविटी है उसको माना गया और उनके द्वारा जिस तरीके से एडवाइजरी भी जारी किया गया है कि यहाँ पे इसराइल के द्वारा अटैक ना किया जाए सदर्न पार्ट ऑफ हमास का जो डोमिनेटेड एरिया है गाजा स्ट्रिप, उसके सदर्न पार्ट के अंदर में जो कि रफा बॉर्डर का एरिया है, तो उसी के पर्सपेक्टिव से डिस्कशन है कि आप देखिए उनके एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन के बाद में भी उसका इम्प्लीमेंटेशन है वो नहीं किया गया है। ICJ के पास में अपने जो ऑर्डर्स है उसके इम्प्लीमेंटेशन के रिगार्डिंग में जो पावर है वो नहीं है। स्टूडेंट्स यहाँ पे जो हाउसिंग स्कीम है, हमारा जो PVTG community है, हमारा जो PVTG community है, जो मोस्ट वल्नरेबल जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं उनके पर्सपेक्टिव से यहाँ पे डिस्कस किया गया है। आप देखिए कि PM PVTG एक डेवलपमेंट मिशन है उसको लॉन्च किया गया था। PM PMPVTG एक डेवलपमेंट मिशन है उसको लॉन्च किया गया। स्टूडेंट्स PMPVTG के थ्रू जो 14.6 लाख इनका जो टोटल पॉपुलेशन है उनको जो बेसिक एमिनिटीज़ हैं, जो प्रेजेंट समय में ये 14.6 हमारी जो PVTG community है इनका जो नंबर्स हैं आपको रिमोट एरियाज़ के अंदर में काफ़ी स्केटर्ड हैं, आइसोलेटेड हैं, और आप देखिए कि जो बेसिक सर्विस है वो इनएक्सेसिबल है इन लोगों के रिगार्डिंग में। तो उसी के पर्सपेक्टिव से PMPVTG है उसको लॉन्च किया गया। PMPVTG development mission का जो मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि सोशियो इकोनॉमिक जो कंडीशंस है उनको इम्प्रूव किया जा सके, जो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस है PVTG community का उसको यहाँ पे इम्प्रूव किया जा सके, ये आपको मेन मोटिव है वो देखने के लिए मिलता है। उसी के रिगार्डिंग में आप देखिए कि PM जनमन है, PM जो जनमन है उसको लॉन्च किया गया। PM जनमन क्या है, जनजाति जो हमारी जनजातियां हैं उनको बेसिकली यहाँ पे न्याय महाअभियान है उसको यहाँ पे लॉन्च किया गया, जिससे कि उनको 11 एरियाज के अंदर में जो बेसिक एमिनिटीज़ है, जो असेंशियल सर्विस है उनको प्रोवाइड किया जा सके। 11 सेक्टर्स के अंदर में जो बेसिक सर्विस है उनको प्रोवाइड किया जा सके PM जनमन के अंदर में। 24,000 है, 24,000 करोड़ का जो ये आपको जो प्रोजेक्ट है वो देखने के लिए मिलता है PM जनमन के अंदर में। असेंशियल सर्विस के अंदर में आप देखिए कि यहाँ पे जो इनिशियल फेज के अंदर में 4.90 लाख अराउंड the 5 lakh के आसपास जो PVTG community है उनको हाउसिंग प्रोवाइड करने के लिए एक DBT scheme है उसको लॉन्च किया गया है कि इनको हाउसिंग के रिगार्डिंग में एक DBT scheme है उसको लॉन्च किया गया। स्टूडेंट्स बस सामने यहाँ पे यही आया, जैसे PM किसान के अंदर में, MG NREGA के अंदर में जो इंसिडेंट सामने आते हैं, स्पेलिंग मिस्टेक्स है, अलग अलग अकाउंट्स के अंदर में डिफरेंट नेम है, मैच नहीं करती है, यहाँ पे जो कंप्लीट डिटेल्स हैं जो सेम है आपको PVTG communities के साथ में भी देखने के लिए मिला। जो ऐप यहाँ पे जो वो पर्सनस है जिनके द्वारा स्कीम को ग्रास रूट लेवल के ऊपर इम्प्लीमेंट किया जाएगा, तो उस एप्लीकेशन के अंदर में आप देखिए कि वर्किंग जो सिस्टम है उसके बारे में भी कुछ कंसर्न्स रेज किए गए हैं कि टेक्नोलॉजिकल एक बैरियर आपको देखने के लिए मिलता है, इन लोगों को जो बेनिफिट है वो नहीं मिलने के रिगार्डिंग में। एक तो नेम का डिफरेंस है, आधार कार्ड के अंदर डिफरेंट नेम है, बैंक अकाउंट के अंदर डिफरेंट नेम है, तो नेम का डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलेगा। सेकंड आप देखिए कि इनका जो नेम के डिफरेंस के अलावा भी जो बताया गया है कि बेसिकली टेक्नोलॉजिकल बैरियर है, जो ऐप यहाँ पे डेवलप किया गया है PM जनमन के रिगार्डिंग में, उस ऐप के अंदर में जो इन्फॉर्मेशन है वो भी लिमिटेड है। कुछ बैंक्स का जो डिटेल्स है वो बताया गया, बैंक्स के अंदर में कॉमर्शियल बैंक है, प्राइवेट बैंक्स है, उनको यहाँ पे ऐड किया गया है। बट आप देखिए कि काफ़ी सारे जो PVTG community है, हमारा इंडिया का जो पोस्टल बैंकिंग सिस्टम है, जो पोस्टल बैंक्स है उसके अंदर में वो जुड़े हुए लोग हैं, तो उनका जो बैंक है उसको नहीं उसके अंदर में रखा गया है, तो उसके टेक्नोलॉजी बैरियर के कुछ यहाँ पे कंसर्न्स रेज हैं। PVTG के बारे में हमने डिस्कस किया, हाईएस्ट नंबर ऑफ PVTG किस स्टेट के अंदर है स्टूडेंट्स, उड़ीसा के अंदर में। सेकंड हाईएस्ट कहाँ है, आंध्र प्रदेश के अंदर में। और आप देखिए कि अंडमान एंड निकोबार के अंदर भी 5 PVTG हैं वो आपको देखने के लिए मिलती हैं, उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। ICC international criminal court के बारे में है, 20 ईयर्स बैक आप देखिए कि मोर देन 20 ईयर्स बैक का वो समय है जब रोम स्टैट्यूट के थ्रू इस ICC को सेटअप किया गया था, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट को। स्टूडेंट्स, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के जो जज हैं करीम खान सर, उनके द्वारा बेसिकली कुछ लीडर्स हैं उनको प्रोसिक्यूट किया गया है, जिसमें इजराइल के भी 2 लीडर हैं, उनके जो पॉलिटिकल लीडर हैं, डिफेंस मिनिस्टर हैं, उनके जो पॉलिटिकल हाईएस्ट लीडर हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको बेसिकली यहाँ पे बेसिकली इस केस के अंदर में प्रोसिक्यूट किया गया है ICC के द्वारा। और हमास के भी 3 पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनको इसके अंदर में रखा गया है। जिन लोगों के द्वारा, जिन कंट्रीज़ के द्वारा ICC को रेटिफाई किया गया है, ICC का जो रोम स्टैट्यूट है उसका वो पार्ट है, उन कंट्रीज़ का रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इन पर्सनस का अगर विजिट होता है उस कंट्री के अंदर में तो उनको बेसिकली अरेस्ट किया जाए। आप देखिए कि पुतिन के पर्सपेक्टिव से भी ऐसा ही आपको इंसिडेंट देखने के लिए मिलता है। जब ब्रिक्स का जब मीटिंग अफ्रीका के अंदर ऑर्गेनाइज हुआ था लास्ट ईयर, तो पुतिन के द्वारा उसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं किया गया था, रसिया के जो पॉलिटिकल लीडर हैं। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें, काफ़ी बार आप देखिए कंट्रीज़ के द्वारा इनका जो ओब्लिगेशन है कि कोऑपरेट करना है, उसके साथ कोऑपरेशन भी आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि सूडान के एक पॉलिटिकल लीडर हैं जिसको कि साउथ अफ्रीका के द्वारा नहीं अरेस्ट किया गया था, तो ऐसे भी इंसिडेंट्स हैं वो सामने आते हैं। ग्रेट सिग्निफिकेंस के बारे में डिस्कस किया गया है कि ICC के द्वारा जिस तरीके से इंडिविजुअल्स को यहाँ पे प्रोसिक्यूट किया जाएगा, इंडिविजुअल्स को अरेस्ट करने का जो ऑर्डर है इश्यू किया जा सकता है, ग्रुप्स को नहीं, तो इंडिविजुअल का यहाँ पे जो वॉर क्राइम्स का एक्टिविटी है उसके लिए अकाउंटेबल रखने का एक इंपॉर्टेंट टूल आपको ICC के थ्रू देखने के लिए मिलता है। उसका इम्प्लीमेंटेशन किस तरीके से है उसका एक लिमिटेशन आपको देखने के लिए मिलेगा, बट आप देखिए एक टूल है जिसके थ्रू उस पर्सन को बेसिकली यहाँ पे अकाउंटेबल रखने का जो कोशिश है वो किया जा सकता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हर एक कंट्री के द्वारा अपने अपने डिफरेंट कानून के थ्रू उसको बेसिकली रेगुलेट करने का कोशिश किया गया है। यूरोप का जो कंट्री है, यूरोपियन यूनियन के द्वारा भी आप देखिए कन्वेंशन को यहाँ पे लाया गया। आप देखिए कि हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रिगार्डिंग में बेलेचली जो डिक्लेरेशन है उसको भी डिस्कस किया था। अभी यूरोप की जो कंट्रीज है उनके द्वारा AI का जो कन्वेंशन है वो इस्टेब्लिशमेंट में आया, जिसको कि डिफरेंट वे में ट्रीट किया गया है, उसी के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे बताया गया। एग्जाम के पर्पज से ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है, मेनली आपको एक तो पता होना चाहिए कि यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के द्वारा उसको डिफरेंट डिफरेंट वे में रेगुलेट करने का कोशिश किया गया, बट उसको ओवरऑल रेगुलेट किया जाए तो बेटर कंडीशन के अंदर में बेटर जो रिजल्ट्स हैं वो देखने के लिए मिलेंगे। मणिपुर के अंदर में आप देखिए कि नॉन मणिपुर के जो पर्सनस हैं उनके ऊपर अटैक देखने के लिए मिला, तो इस वजह से झारखंड के कुछ लेबरर्स हैं जो वापस अपने घर के लिए वापस आ चुके हैं, उसको यहाँ पे बताया गया है कि फर्स्ट टाइम इस तरीके से मणिपुर के अंदर इंसिडेंट सामने आया।
कैबिनेट कमेटी ऑन अपॉइंटमेंट के रिगार्डिंग में जो कैबिनेट कमेटी है, अपॉइंटमेंट का जो कैबिनेट कमेटी है, आप देखिए कि उनके द्वारा आर्मी चीफ का जो टेन्योर है उसको एक्सटेंड किया गया है। आर्मी चीफ का जो टेन्योर है उसको एक्सटेंड किया गया। अब आपको यहाँ पे कैबिनेट कमेटी है उसके बारे में जानकारी होना चाहिए। टोटल कमेटी कितना है कैबिनेट का? 8 है। कैबिनेट मिनिस्टर्स इसके मेंबर आपको देखने के लिए मिलेंगे। पीएम सर के द्वारा मैक्सिमम जो 6 कमेटी है उनको पीएम सर के द्वारा हेड किया जाता है। 2 कमेटी हैं जिनको पीएम सर के द्वारा नहीं हेड किया जाएगा, वो कौन सी हैं? एक तो आप देखिए कि cabinet committee on accommodation, cabinet committee, cabinet accommodation का जो कैबिनेट कमेटी है, जो घर वर मिलता है अकोमोडेशन का जो कैबिनेट कमेटी है उसको यहाँ पे MHA ministry of home affairs के द्वारा हेड किया जाता है। इसके अलावा देखिए कि cabinet committee on parliamentary affairs, cabinet committee on parliamentary affair है, इसको भी यहाँ पे हेड नहीं किया जाता है पीएम सर के द्वारा। पीएम सर के द्वारा इसका भी जो हेड है वो नहीं देखने के लिए मिलेगा। बाकी जो कमेटी है वो पीएम सर के द्वारा हेड किया जाएगा। इन्वेस्टमेंट और स्किल का 2 कमेटी है, एक कमेटी है इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग में, एक कमेटी है स्किल के रिगार्डिंग में। इनको 2019 के समय क्रिएट किया गया था आफ्टर the election के बाद में। जो इंटरनेशनल कॉल आपको देखने के लिए मिलती हैं, जो स्कैम आपको देखने के लिए मिलता है कॉल्स के थ्रू में, उनको बेसिकली ब्लॉक किया जाए, ऐसा डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन या हमारा जो telecom regulatory authority of India है उनके द्वारा जो एडवाइजरी है उसको जारी किया गया। Telecom regulatory authority of India के रिगार्डिंग में जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो ज़रूर से बताना, ये आपका होमवर्क है स्टूडेंट्स। काफ़ी बार हमने इसको डिस्कस किया है। और आप देखिए कि टेलीकम्युनिकेशन के रिगार्डिंग में एक इंटरनेशनल जो प्लेटफॉर्म है वो कहाँ पे सिचुएटेड है, IAU के नाम से उसको हम जानते हैं, IAU के नाम से उसको हम बेसिकली जानते हैं। तो आप उसके बारे में भी ज़रूर से रीड करना। इंडिया की जो टॉप कंट्रीज है जिनके साथ में ट्रेड को कैरी किया जाता है, तो आप देखिए कि मैक्सिमम कंट्रीज़ के साथ में जो ट्रेड है वो यहाँ पे डेफिसिट के अंदर में है। मीन्स जो ट्रेड का जो इम्पोर्ट है वो आपको हायर देखने के लिए मिलेगा रेदर देन the export के साथ में अगर हम कंपेयर करें। यूएस ऐसा कंट्री है स्टूडेंट्स, यूएस के साथ में इंडिया का जो ट्रेड है वो यहाँ पे सरप्लस के अंदर में है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। क्या यहाँ पे ट्रेड का जो सरप्लस है या डेफिसिट है उसके रिगार्डिंग में क्वेश्चन पूछे गए हैं। श्रीलंका के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन पूछ लिया गया था जो कि इकोनॉमिक सर्वे के अंदर में उस टाइम मेंशन था 2020 के ही समय में। तो स्टूडेंट्स जो यूएस है वो आप देखिए कि यूएस के साथ में जो ट्रेड है वो सरप्लस है, और भी कुछ कंट्रीज है जिनके साथ में हमारा जो ट्रेड है वो सरप्लस की कंडीशन के अंदर में है। अब वर्ल्ड के पर्सपेक्टिव से जो news है उनको हम डिस्कस करते हैं। ताइवान के जो पॉलिटिकल लीडर हैं उनके द्वारा कहा गया कि चाइना के साथ में जो रिलेशन है स्ट्रॉन्ग किया जाएगा, मिलिट्री का जो ड्रिलिंग का ज़रूरत नहीं है, साथ में ही हम वर्क है उसको कैरी करें। रसिया के द्वारा कहा गया कि यूक्रेन के ईस्टर्न पार्ट के अंदर में जो कार्किव का रीजन है वहाँ पे एक विलेज को एबडन किया गया है उनके द्वारा। नेक्स्ट आप देखिए कि पपुआ न्यू गिनी का एरिया है, सपोज कीजिए ऑस्ट्रेलिया है, सपोज कीजिए स्टूडेंट्स ये ऑस्ट्रेलिया है, सपोज कीजिए कि ये ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया के यहाँ पे जो आपको पपुआ न्यू गिनी है वो देखने के लिए मिलेगा, कोरल सी है, अराफुरा सी है, वो यहाँ पे सिचुएटेड है।
कोरल, अराफुरा, यहाँ पे सोलेमन आइलैंड है जिनके बारे में हम काफ़ी बार रीड करते हैं। सोलेमन आइलैंड में आप देखिए कि चाइना और यूएस का जो कन्फ्लिक्ट है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। चाइना जापान के जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो साउथ कोरिया के अंदर में मिले हैं स्टूडेंट्स को, एक ट्राइलेटरल समिट है वो आपको देखने के लिए मिला है। नेक्स्ट आप देखिए कतर एयरलाइंस के अंदर में कुछ फ्लाइट का टर्बुलेंस की वजह से कुछ लोगों का यहाँ पे जो इंजरी है वो सामने आया। ऐसा ही एक इंजरी हमने अभी रिसेंटली साउथ ईस्ट एशिया की जो कंट्री है सिंगापुर, उसके पर्सपेक्टिव से रीड किया था। इसराइल के जो पीएम है उनके द्वारा अपोज किया गया है कि गाजा के अंदर में जो वॉर है उसको गाजा के अंदर वॉर है उसको यहाँ पे एंड कर दिया जाए, तो पीएम के द्वारा अपोज किया गया। आप देखिए कि नेक्स्ट अगर हम बात करें जो फ्रांस के जो पॉलिटिकल लीडर हैं जर्मनी का विजिट के लिए गए हैं, डेमोक्रेसी के डिफेंड के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे इनके द्वारा डिस्कस किया गया। तो एग्जाम के पर्पज से वर्ल्ड के रिगार्डिंग में क्या न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, पपुआ न्यू गिनी का एरिया है उसको आपको देखना है। अराफुरा सी और कोरल सी का जो लोकेशन है वो भी आपको पता होना चाहिए। अराफुरा जो सी है, अराफुरा जो सी है और कोरल जो सी है उसका लोकेशन आपको ज़रूर से देखना है। तो this is all the information related to the today's newspaper. आप इसको रीड कीजिए, रिवाइज कीजिए, जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिला हो उसको नोट डाउन कीजिए। Thank you students, thank you very much.